आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ CLASSES के यूट्यूब चैनल पर। थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा, सत्रह अट्ठारह अट्ठारह उन्नीस के जो भी फालतू NOTICE है, फालतू ORDER है, सारे के सारे ड्रॉप होंगे। सर ऐसा क्यों कह रहा हूँ भैया? देखो <clears throat> ये छब्बीस दिसंबर को, ये छब्बीस दिसंबर को गुवाहाटी ने एक इंस्ट्रक्शन इशू करे, ये नया इंस्ट्रक्शन इशू किया है। ये किस वजह से किया है कि जो आप लोगों को NOTICE आए हुए हैं, जो आप लोगों को NOTICE आए हुए हैं वो सारे के सारे जो NOTICES हैं वो किस वजह से आए हुए हैं? वो आए हुए हैं IIT big data software की वजह से। आपने देखा होगा जितने भी लोगों को NOTICE आए हुए हैं उनके जो NOTICE है उसमें सारे के सारे ऑटोमेटिक NOTICE है सॉफ्टवेयर के, लेकिन वो NOTICE जो है गलत है। तो इन्होंने यहाँ पर ये इंस्ट्रक्शन जारी करके कहा है कि भाई ये सारे NOTICE को ड्रॉप करो। कौन से फाइनेंशियल ईयर के? सत्रह अट्ठारह के और अट्ठारह उन्नीस के। सर ये वाला जो इंस्ट्रक्शन है ये तो सिर्फ गुवाहाटी के लिए आया है, पूरे इंडिया में ये एप्लीकेबल होगा क्या? आंसर इज नो। लेकिन क्या पूरे इंडिया में ऐसा इंस्ट्रक्शन आ सकता है? आंसर इज यस, ठीक है ना। तो अगर आपको कोई NOTICE आया हुआ है या आपको कोई ORDER आया हुआ है तो आप एक बार वेट कर सकते हैं इस तरह के इंस्ट्रक्शन का कि कभी वो ड्रॉप ना हो जाए। अगर NOTICE आया है उसकी अगर डेट है तो रिप्लाई कर दो, और अगर डेट नहीं अभी है तो अभी रिप्लाई मत करो, हो सकता है वो ड्रॉप हो जाए। सर ये ड्रॉप क्यों हो रहे हैं, किन रीजन से हो रहे हैं, जरा एक बार देख लो। इनके पास ना रिप्रेजेंटेशन गई थी कि भाई बहुत सारे जो NOTICES हैं उसमें पहले ही स्क्रूटनी हो चुकी है, पहले ही ऑडिट हो चुका है, लेकिन फिर भी NOTICES आ रहे हैं। किस वजह से? सॉफ्टवेयर की वजह से। तो इन्होंने क्या कहा कि भाई आप ये सारी प्रोसीडिंग को ड्रॉप कर दो इन इंस्ट्रक्शन को फॉलो करते हुए। अब कौन-कौन से इंस्ट्रक्शन को फॉलो करते हुए ये NOTICE को ड्रॉप करा रहे हैं, जरा वो एक बार पढ़ लो, हो सकता है आपका भी ऐसा केस बन जाए। पहला ये कह रहे हैं कि जहां पर ऑडिट प्रोसीडिंग कंप्लीट हो चुकी है और NOTICE दोबारा आया है आईआईटी बिग डेटा सॉफ्टवेयर की वजह से, तो आप उसे ड्रॉप कर दो। जहां पर NOTICE इशू हो चुका है, स्क्रूटनी हो चुकी है, फिर दोबारा से सॉफ्टवेयर ने NOTICE दिया है, आप वो वाली भी प्रोसीडिंग ड्रॉप कर दो to the extent of para which already covered in the previous notice. मतलब कि अगर आईआईटी बिग डेटा ने दस पॉइंटों पर आपको NOTICE दिया है, उसमें से आठ पॉइंटों पर पहले ही आप जवाब दे चुके हैं, तो आठ पॉइंट ड्रॉप कर दो, सिर्फ दो पॉइंट की बात करो। और इसी तरीके से अगर आपको कोई सम्मन वगैरह आया हुआ है और आपकी प्रोसीडिंग कंप्लीट हो चुकी है, वो भी ड्रॉप हो जाएगी उन पैरा तक जो पहले ही कवर हो चुके हैं। जहां पर प्रोसीडिंग इनिशिएट है या चल रही है, सेक्शन 74 में और NOTICE IIT big data ने दे दिया है, ठीक है ना, तो वहाँ पर भी प्रोसीडिंग ड्रॉप हो जाएगी। कहाँ तक? Information given to concern officer for inclusion of such para in their proceeding. जहाँ पर D R C zero three के अंदर आपने पेमेंट कर दी है और D R C zero seven has been issue कर दिया गया है, भाई आपको D R C zero three से आपने पेमेंट कर दी या आपको ऑर्डर आ गया फिर दोबारा से उसका NOTICE आ रहा है, on such ground the notice issued I using I I T big data needs to be dropped. अगर आपको कोई पेनल्टी का NOTICE है तो यहाँ पर इन्होंने इसके लिए भी बोला है only invoice were issued without movements of goods, और वहाँ पर सेक्शन 122 के अंदर पहले से ही प्रोसीडिंग चल रही है या हो गई है तो बिग डेटा ने दोबारा से NOTICE दे दिया है, वो भी ड्रॉप होगा। सबसे इंपॉर्टेंट, अगर सेक्शन 17(5 के आपको NOTICE आ रहे हैं, ठीक है ना, सेक्शन 17(5 में NOTICE आ रहे हैं ना कि भाई ये सिस्टम जनरेटेड है कि तुम्हारा H S N S S C code ये था, ठीक है ना, use to issue notice it may be possible that credit may be eligible. तो इन्होंने बोला है कि भाई 17(5 का NOTICE तो आ गया, लेकिन ऐसा हो सकता है कि आपके केस में क्रेडिट आपको मिले। तो लोगों को 80-80 लाख रुपए के NOTICE आ रहे हैं, तो वो कह रहे हैं कि हो सकता है आपको क्रेडिट मिले। तो इस वाले केसेस में, क्योंकि हो सकता है आप सेम बिजनेस में हो, ठीक है ना, तो यहाँ पर इसमें ये चीज़ लिखी है कि भाई अगर इस तरह के 17(5 के NOTICE आ रहे हैं तो आप क्या करो, आप चेक करो कि भाई परचेजर को आईटीसी मिलना चाहिए या नहीं। In such case proper officer shall examine relevant facts along with the supporting records and take decision on case to case basis. तो वहाँ पर उन्होंने इंस्ट्रक्शन दी है कि आप बिना कुछ करे ऐसा मत करो कि सारा आईटीसी डिसअलाउ कर दो। तो सेक्शन 17(5 में हो सकता है उसे आईटीसी मिल रहा हो, मान लो आ, उसने व्हीकल परचेज करा, उसका व्हीकल का ही बिजनेस हो, उसने फर्नीचर परचेज करा, हार्डवेयर परचेज करा, उसका उसी का बिजनेस हो, तो ये इंस्ट्रक्शन इन्होंने दी है। तो मेरे हिसाब से ये बहुत ही वेलकम इंस्ट्रक्शन है। साथ के साथ इन्होंने रिवर्सल, आप लोगों ने देखा होगा, आपको आईटीसी रिवर्सल के भी NOTICE आ रहे होंगे रूल 42 43 के, रूल 42 43 के भी आपको NOTICE आ रहे होंगे कि भाई आपने इतना आईटीसी लिया है, आप इसे रिवर्स करो, ठीक है ना। तो यहाँ पर भी ये कहना चाह रहे हैं कि भाई आप रूल 42 42 3 को चेक करो और वहाँ पर आप चेक करो कि एग्जेम्प्ट टर्नओवर कितनी है, टैक्सेबल टर्नओवर कितनी है, और उसके बाद ही पूरा प्रोसेस फॉलो करने के बाद ही आप क्लैरिफिकेशन लो टैक्स पेयर से, ठीक है ना, तब आप उसके NOTICE को टैकल करो, ठीक है ना। यहाँ पर ऐसा मत करो कि भाई तुम्हारा सारा आईटीसी रिवर्सल होना है, अगर बंदे ने 1 लाख रुपए की एग्जेम्प्ट सेल कर दी तो रिवर्स कर दो, वो कह रहा है ऐसा मत करो, आप सारी चीज़ों को ड्यू वेरिफिकेशन के बाद करो, ठीक है ना जी। तो अगर यहाँ पर इस तरह के NOTICES आ रहे हैं तो इन्होंने लिखा है where notice are not required to be dropped then in those cases notice shall be served in appropriate manner. अगर ऑफिसर को लगता है कि ड्रॉप नहीं होना चाहिए तो NOTICE यहाँ पर अप्रोप्रिएट मैनर में देना चाहिए और एक अपॉर्चुनिटी देनी चाहिए टैक्स पेयर को, ठीक है ना। और आप बिल्कुल, अ, टाइम बाउंड मैनर में चीज़ों को करो। As above instruction shall be followed strictly, तो ऑफिसर्स को ये, अ, जो भी इंस्ट्रक्शन है ये स्ट्रिक्टली फॉलो करने हैं। The cases where the notice are required to be drop, वो कह रहे हैं कि अगर आपको लग रहा है भाई साहब कि ये जो NOTICE है ये ड्रॉप होने चाहिए, तो ना तो आप कोई, अ, रिटर्न सबमिशन मांगो, टैक्स पेयर को परेशान मत करो, ना ही उसे पर्सनल हियरिंग के लिए बुलाओ। आप सिंपल प्रॉपर ऑफिसर क्या करे, रीजन को रिकॉर्ड कर दे और प्रोसीडिंग को ड्रॉप कर दे, रीजन को रिकॉर्ड कर दे और प्रोसीडिंग को ड्रॉप कर दे, ठीक है ना, जहाँ जहाँ पर वो हो सकता है, ठीक है। All proper officer must strictly adhere to legal provision, वो कह रहे हैं भाई आप legal provision, relevant guideline, circulars को ध्यान रखो। Strict action will be taken for non compliance, ठीक है ना। किसके नॉन कंप्लाइंस, अगर ऑफिसर ने सही से नहीं करा तो उन पर एक्शन लिया जाएगा। Moreover it should be ensured that no harassment is cause to any tax payer and due tax is received by the department, कि भाई आप क्या करो, हरासमेंट मत करो किसी भी टैक्स पेयर का, और जो आपका ड्यू टैक्स बनता है वो अपना ले लो। तो ये वाली बात इन्होंने इस, अ, इंस्ट्रक्शन में कही है, जो इंस्ट्रक्शन आया है। अगर आपको ये इंस्ट्रक्शन चाहिए तो आप इस इंस्ट्रक्शन की कॉपी हमारे टेलीग्राम चैनल से ले सकते हैं, ठीक है ना। इंस्ट्रक्शन की कॉपी टेलीग्राम चैनल से आपको मिल जाएगी। वीडियो कैसी लगी मुझे बताओ और कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ कि ये इंस्ट्रक्शन क्या पूरे इंडिया में नहीं आना चाहिए, क्या पूरे इंडिया में ऐसा नहीं हो रहा, ये तो सिर्फ आसाम आसाम के लिए आया है। तो क्या सीबीआईसी को, क्या गवर्नमेंट को इस इंस्ट्रक्शन को देखकर पूरे इंडिया के लिए नहीं लाना चाहिए? अगर आपको लगता है लाना चाहिए तो इस वीडियो को शेयर करो, ठीक है ना, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे, ट्विटर पे, जिससे कि ये वीडियो वायरल होके गवर्नमेंट सोचेगी हाँ भाई ये सीबीआईसी का पूरा सर्कुलर आना चाहिए। और हाँ, इस बार ना हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट की बहुत जजमेंट आई है, तो इस बार की जो जनवरी 2024 की मैगजीन है, जो जनवरी 2024 की मैगजीन है, तो उसके अंदर हमने सारी हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट को मेंशन करा है। तो अगर आपकी मैगजीन एक्सपायर हो रखी है या आपने अभी तक नहीं ली है तो आप हमारी टीम से बात करके ले लो, ठीक है ना। जिन लोगों ने मैगजीन ले रखी है उन्हें आज शाम तक सॉफ्ट कॉपी आ जाएगी। मैगजीन लेने के लिए किस नंबर पे व्हाट्सअप करना है, इस नंबर पे व्हाट्सअप कर सकते हो, या KJ CLASSES का ऐप डाउनलोड कर लो, वहाँ से भी आप मैगजीन परचेज कर सकते हो, ठीक है सर। मैगजीन का प्राइस क्या है, मैगजीन का प्राइस आपको दिख रहा है स्क्रीन पर, आप मैगजीन ले सकते हो, ठीक है। और अर्जुन कोर्स की पहली क्लास हो गई, जिन लोगों ने अर्जुन कोर्स अटेंड करा है मुझे बताना पहली क्लास आपको कैसी लगी। सर पहली क्लास यूट्यूब पर भी डलवा दो, कोशिश करेंगे कि पहली क्लास आपकी यूट्यूब पर डलवा दे, तो उस क्लास को देख के समझ जाना कि अर्जुन कोर्स कैसा है। और अगर आपने अभी तक एनरोल नहीं करा है तो अर्जुन कोर्स में एनरोल करा लेना। इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद करना चाहता हूँ। और हाँ, हर संडे ना पता कर लिया करो किस किस चीज़ पर सेशन है। इस संडे को 14 जनवरी को 12 से 2 बजे हम सेशन करेंगे कि जो 17-18 के NOTICE आए हैं उनकी अपील कैसे फाइल करनी है, ठीक है ना। और इसके बाद इसके बाद 21 तारीख को हमारा सेशन है हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट की रिसेंट जजमेंट के ऊपर। तो अगर आपको ये सेशन भी ज्वाइन करने हैं तो फटाफट से इनकी पेमेंट करके इन्हें ज्वाइन कर लेना। और अगर आप वेबिनार की एनुअल मेंबरशिप लेना चाहते हो तो हमारी टीम से कॉन्टैक्ट करके या हमारे ऐप को डाउनलोड करके एनुअल मेंबरशिप भी ले सकते हो वेबिनार की। चलिए, इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। Thank you for watching.